हाई फ्रेंड्स आज है सेटरडी नाइट, तो चलिए चलते हैं नौएडा सेक्र पचास में महाँ पर कलपाक में बैमू बिरियानी मिलती है तो आज ट्राए करते हैं बैम्बू बिरियानी हाई फ्रेंड्स मैं हूँ आपका दोस्त महाम्मध और आया हूँ नौइडा सेक्टर 50 में कलपाक पर तो ट्राइ करते हैं यहां की बिर्यानी हम आगे हैं सेक्टर 50 में आप यह देख रहे हैं यहां पर हीरा सुईट नजीर पूरा फूड कोट है यहां पर और यह मोती महल दरबार कि डॉमिनोज बिर्यानी बिल्यू कल पाक जहां पर हमें जाना है जहां पर हमारी बैमबो बिर्यानी हमें मिलेगी तो एब हम कलपाक के फ्रंट में आ घए हैं यह पूरा भार का मारकेट और अब Gör Al star जा रहे हैं कि फ्र्स फ्लोर पर यह रेस्ट्रेंट हमा रहे हैं तो अब ह बहुत ही अच्छे से इसको डेकोरेट किया गया है थोड़ा डार्क थीम है यहाँ पर यह रूफिंग आप देख रहे हैं तो यह तो है आपकी रूम डाइनिंग और यह वह बैंबो बिर्यानी है जो कि हम आज टेस्ट करेंगे यहाँ पर तो फ्रंट्स हम आगे हैं टैरीस पे यहाँपर आपको आप़ को आस्ट आपयर ब्लिज fry कर सकते से तो आप ए अपर प्रिधक्टर लगा हुआ है यहाँपरम मैंच भी darüber और यह फौंटेंग भी है यहाँपर उपर का महौल हमें ज़्याद अच्छा लगा तो हम डाइनिंग उपर ही करेंगे और आप यहाँ पर चाहें तो क्योंकि लाइट काफी डिम है देखें थीम कितनी प्यारी है आपर आप लाइट डिम है आप एक केंडल लाइट डिनर भी कर सकते हैं कि बहुत अच्छे से आप देखिए कितना अच्छे से डेग रोड किया गया है और यह सामने सेक्टर पचास की यह रोड अच्छे तो काफी पसंद आया अब हाली बिर्यानी टेस्ट करनी है कि हाँ पर बिर्यानी कैसी मिलती है तो यह हमारी बैंबो गे लिए अतरि बिर्यानी आ गई है यह आप देख रहे हैं बैंबो और इसके पर यह बॉइल डैक रखता हुआ और केले का पत्ता और यह चटनी हमें साथ में दी गई है जिससे कि आप बैंबो बिर्यानी खाएंगे तो अब हम सर्फ करते हैं तो यह इसके अंदर कच्छी बासमती और बॉनलेस चिकन को डालकर स्टीमिंग करकर फिर बनाया जाता है तो जो खड़े मसाली इसमें डलते हैं उनकी बहुती अच्छी खुश्बू इसके अंदर आ रही है और जो हलका हलका चावल की एक जो अपनी खुश्बू होती है वो भी थोड़ी-थोड़ी महसूस हो रही है तो फ्रेंट्स मैंने इसको टेस्ट किया मुझे तो ये अच्छा लगा फ्रेंट्स तो हमने और भी बैंबू मंगाए और जायकेदार है काफी बिर्यानी और जो चिकन है बहुत सौफ्ट है बोनलेस है तो फ्रेंट्स ये था मेरा आज का वीडियो सेक्टर फिफ्टी नॉयडा में कलपार की बैंबो बिर्यानी के उपर आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजे चैनल को कीजे थैंक यू